इतना मारूंगा कि दर्द को भी समझ नहीं आएगा कि कौन से जखम से बाहर निकलूं। ये डालोग सुनते ही जहन में एक ही नाम आता है अभिनेता जौन अब्रहम का जिन्होंने बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपने टालेंट और हुनर के दम पर बॉलिवुड इंडस् पर पूरी तरह अच्छा जाती है यहीं वजह है कि उनके फैंस इनके अपकमिंग मुवीज का बेस सबरी से इंतिजार करते हैं इनके आक्शं और रोमांस भरी फिल्में दर्शकों का हमेशा मनुरेंजन करती है और दर्शक हमेशा इनकी फिल्मों को प्यार भी देते आए ह उनके फिल्में बॉक्स ओफिस पर करोडों के क्लब में शामिल होती है यही वज़ा है कि उनके फैंस जानना चाहते हैं कि उनके अपकमिंग मूवी कौन सी होगी फिल्म में उनका किरदार कौन सा होगा और फिल्म की कहानी क्या होगी अगर आप भी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस विडियो के एंड तक बने रहें साथ ही इस दमदार अभिनेता के लिए आप हमारी विडियो को लाइक करना ना भूलें जैसा कि आप जानते हैं कि बॉलिवुड के आक्शन हीरो जॉन अब्राहम साल 2019 में अपनी फिल्मों से बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह से धम्माल मचा चुके हैं जिनमें उन्होंने अपनी चार फिल्मों से बॉक्स ओफिस पर अच्छी कमाई की थी जिन में उन्होंने पागल पंती, बाटला हाउस, रोमियो अकबर वॉल्टर और सत्यमेव जैते टू जैसी फिल्मे थी जिन में उनके अभिने को दर्शकों द्वारा बेहत पसंद किया गया था जिन में उनका किसी में रोमांस, ड्रामा, आक्शन तो किसी फिल्म में उनकी धाकर कॉमेडी देखने को मिली ऐसे में उनकी फैंस उनकी अपकमिंग मुवी का बेस सब्री से इंतजार कर रहे हैं और जानना चाहते हैं कि साल 2020 में जॉन अब्राहम अपनी कौन सी मुवी के साथ बॉक्स ओफिस पर धम्माल मचाने वाले हैं तो दोस्तों आपको बता दें कि जॉन अब्राहम जल्द ही अपनी अपकमिंग मुवी के साथ बॉक्स ओफिस पर नजर आने वाले हैं जिस मूवी का नाम होने वाला है Attack आपको बता दें कि जॉन अब्राहम की ये फिल्म एक आक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है जिसमें जॉन अब्राहम सीरियस रोल में नजर आएंगे जो कि उनकी फिल्मों में हमें अक्सर देखने को मिलता है उनकी ये फिल्म हर साल की तरह सुवतंतरता दिवस पर ही रिलीज की जाएगी जैसा कि आप जानते हैं कि साल 2018 में सत्यमेव जैते जो की सुवतंतरता दिवस के दिन रिलीज हुई थी जिसके बाद 2019 में आप सभी को फिल्म बाटला हाउस देखने को मिली थी जिसके बाद अब साल 2020 में सुवतंतरता दिवस के मौके पर आपको उनकी अपकमिंग मूवी अटाग देखने को मिलने वाली है जिसमें जॉन अबराहम का एक बेहत खास किरदार होने वाला है आप सभी को जॉन अबराहम एक अलग लुक में नज़र आएंगे जो की फैंस के लिए काफी इंट्रिस्टिंग होगा वहीं अगर बात की जाए फिल्म के स्टार कास्ट की तो आपको बता दे कि जहां फिल्म में आपको जॉन अबराहम एक अलग अंदाज में नज़र आएंगे तो वो एक नए कॉंसेप्ट के साथ फिल्म में नज़र आएंगे वहीं फिल्म में उनका साथ देने वाली है एक नहीं बलकी दो-दो आक्ट्रिसिस जिन में फिल्म में जाकलीन फर्नांडिस और रकुल प्रीत कॉर नज़र आएंगी जी हां सही सुना आपने फिल्म में आपको जौन अब्राहम एक नहीं बलकी दो-दो आक्ट्रिसिस के साथ रोमांस करते हुए नज़र आएंगे जो कि बेहद ही इंट्रिस्टिंग रहेगा पर अभी इस बात का खुलासा नहीं किया गया है कि दोनों आक्ट्रिसिस फिल्म में कौन सा किरदार निभाती हुए दिखेंगी वही फिल्म में हमें कई और नए चेहरे भी जुड़ते हुए नज़र आएंगे पर अभी इस बात का खुलासा नहीं हुआ है कि वो चहरे कौन से होने वाले हैं वेल अब देखना ये होगा कि फिल्म का ओफिशल अनाउंस्मेंट कब तक होता है और फिल्म का ट्रेलर और टीजर कब तक सामने आता है जिसका उनके फैंस को बिस सबरी से इंतिजार है तो दोस्तों आपको जॉन अबराहम की अपकमिंग मुवी का कितना बिस सबरी से इंतिजार है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलिवोड इंडस्ट्री से जड़ी और भी ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूलें